गुड इवनिंग गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और शाम का टाइम है, जैसा कि मैं बोल ही चुकी हूँ, गुड इवनिंग। शाम का टाइम हो रहा है और यहाँ पे मैं मटर छील रही थी तो बाबू मेरा सोया हुआ था तो मैं छील रही हूँ। यहाँ पे मटर देख ही सकते हैं गमले में रखा हुआ है, तो ये बीच बीच में थोड़ा सा उठ जा रहा था, तो फ़िलहाल फिर से सो गया है। और इसके ऊपर मैं डालने वाली हूँ मच्छरदानी, जिससे कि अभी इस टाइम में इस टाइम में क्या हो, हर एक टाइम में दिन से लेकर रात तक मच्छर होते ही हैं हमारे यहाँ, तो मच्छरदानी इसलिए लगा दे रही हूँ कि मच्छर ना काटे। और बहुत जगह तो मच्छर बिल्कुल नहीं होता, लेकिन हमारे यहाँ बहुत ही ज़्यादा मच्छर है, एकदम बिल्कुल जीना मुश्किल हो जाता है। खैर उसके बाद यहाँ पे मेरा हीटर जल रहा है क्योंकि हो रही है बहुत ही ज़्यादा ठंड। ये इसी साल हमने हीटर लेके आया है, रूम हीटर है ये। बाबू के कारण ऐसे तो पहले ज़रूरत नहीं पड़ती थी, लेकिन अभी ज़रूरत पड़ जाती है। तो यहाँ मेरा मटर ये सब छिल गया है और मैं सीम चढ़ा कर के आई हूँ। कल मकर संक्रांति है तो उसकी तैयारी हमें आज आज ही कर रही हूँ। सब सब्जी ये सब बना के रेडी करके रख रही हूँ, ऐसे कल आसानी हो जाएगी। मैंने मटर कल के लिए छील के रखे हैं और सीम मैंने चढ़ाए हैं, सीम सेम बोलते हैं, हाँ। <clears throat> तो सेम मैंने चढ़ाए हैं अचार बनाने के लिए, जो कि हमारे यहाँ अचार बनाया जाता है सीम का, सेम का। तो वैसे मेरे ससुराल साइड में नहीं बनता, मायके साइड में बनता है। तो अच्छा लगता है, दही चूड़ा हमारे यहाँ खाए जाते हैं मकर संक्रांति पे। तो वही सब मैं धनिया, ये पत्ती, ये सब मतलब सारा कुछ ठीक कर रही हूँ, क्योंकि ठंड बहुत होती है ना, तो सुबह में उठ के सारा कुछ करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे हो रही है सब चीज़ की तैयारी, सब्ज़ी बनाने की तैयारी, क्योंकि और तो कुछ बनाना नहीं होता, दही चूड़ा रहता है और साथ में सब्ज़ी आइटम जो भी बना सके। वैसे तो पहले सात सात सब्ज़ी बनाने का नियम होता था हमारे यहाँ, लेकिन उतना कोई अब नहीं बनाता, पता नहीं बहुत लोग बनाते ही होंगे। तो यहाँ पी रही हूँ मैं गरम गुनगुना सा पानी पी लो। और सीम है वो अभी हुआ नहीं है, वो हो जाए। तो यहाँ मेरा पानी गर्म हो गया था तो वही अब पीना है। तो सॉरी अगर बोलने में कुछ गलती हो गई हो तो। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसी तरीके से मेरे आने वाले वीडियोस को हमेशा प्यार देते रहिए। और ये बीच बीच में मेरा और पता नहीं कब ख़त्म होगा। तो यहाँ पे मॉर्निंग हो गई है, कल का ब्लॉग मैं वहीं पे ख़त्म कर दी थी बनाने का। सुबह हो गई है, बन रही है चाय। आज है मकर संक्रांति का सुबह का दिन। तो यहाँ पे मैं चाय पी लूँ, चाय बनने रखा हुआ है। और ये देखिए मौसम, ये पाला टाइप से गिरता है ना, वो कहते हैं, ये धुंध नहीं है, ये एकदम मौसम बहुत ख़राब है। हमारे यहाँ इसको पाला कहते हैं, पता नहीं क्या सब जगह क्या कहते हैं। क्यों ये अभी इस फसल में ना आलू रोप बो, बो मतलब लगाई हुई रहती है खेतों में, तो उस पर पाला गिर जाता है ना, तो बिल्कुल उसके पेड़ आलू के गल जाते हैं, आलू की फसल ख़राब हो जाती है। तो यहाँ हमने पी लिया है चाय, और चाय पीने के बाद लगा रही हूँ झाड़ू। ये स्वेटर मैं निकाल के सोई थी, ये मत समझ लेना कि मैं स्वेटर पहन के रखे ऐसे ही सो गई थी, नहीं, सुबह में सब पहनी हूँ स्वेटर। मुझे स्वेटर पहन के सोने की आदत नहीं है, बहुत लोग पहन के सो जाते हैं बट मुझे, मुझसे नहीं हो पाता। तो यहाँ मैंने झाड़ू मेरा रूम का, इस रूम में तो हम रहते ही नहीं हैं अभी। ये उस रूम में ना बहुत ही ज़्यादा ठंड पड़ती है, बहुत ज़्यादा, पता नहीं क्यों ये बाहर से खिड़की ये सब है ना, इस वजह से शायद ये प्रॉब्लम हो रही है उसमें। और पंखा बेचारा दोनों एक टक देख रहा है क्योंकि अभी उसका कुछ काम है नहीं। यहाँ पे हो रही है मेरे अब स्नान करने के लिए रेडी, क्योंकि सब्जी ये सब मेरा बन चुका है। खाना में मतलब जो भी बनाना था, अचार आलू का और सीम का तो मैं रात को ही बना दी थी, और सब्जी सुबह में बनाई हूँ, क्योंकि अचार को कहते हैं ना एक दिन पहले ही बनाने से उसका टेस्ट कल होके आता है। मतलब बारह तेरह घंटे जब तक अचार रहती है ना, ठंड के मौसम में, गर्मी की बात नहीं कर रही हूँ, ठंड के मौसम में आप इतना पहले बनाओ तभी जाके अचार में अच्छी वाली टेस्ट आती है। तो यहाँ पे मेरा स्नान हो चुका है और अभी मैं इनर और नीचे लोअर पहनी हूँ, लोअर मतलब वोलन वाले। तो यहाँ पे ये मेरा यहाँ पे यहाँ पे क्यों निकल जाता है बार बार, मुझे भी फील ऐसा फील होता है कि अच्छा नहीं लग रहा सुनने में, शायद आप लोग को भी ना लग रहा होगा। मेरी यहाँ पे फिर से यहाँ पे मतलब क्रीम पाउडर ये सब <laughs> लग चुका है, जो भी मेरे फेस पे लगाना था वो सब मैं लगा चुकी हूँ। लिप पे आज लिपस्टिक नहीं लगाई, वैसे मैं डेली लिपस्टिक लगाती हूँ, मतलब बिना लिपस्टिक के मुझे बड़ा अजीब सा लगता है, मेरी आदत सी है लिपस्टिक लगाने की। तो अभी बालों में कंघी कर लूँ, बाल एकदम उलझ से गए हैं, ठंड के मौसम में टोपी ये वो के चक्कर में ना बिल्कुल बाल उलझ जाते हैं। और बाल धुले हुए मुझे भी हो गए हैं दो चार दिन, मतलब तीन चार, मतलब काफ़ी दिन हो गए हैं। तो थोड़ी सर्दी कम है तब मैं जाके बाल धोऊंगी।
तो मौसम एक बार फिर से मैं देख लूँ कि कैसी है अभी का मौसम तो इसके लिए मैं निकल चुकी हूँ अपनी ये गली है ना, इसी गली के कारण ये रूम ना ठंड बहुत ज़्यादा रहती है, बहुत ही ज़्यादा ठंड रहती है। तो अब बाहर मैंने अपने बच्चे का कपड़ा डाल रखा हुआ है सूखने को। मौसम बहुत ख़राब है, इसलिए मैं ज़्यादा देर रह नहीं पाई, बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसलिए मैं अंदर आ गई। कौन कौन लोग इस मौसम से जूझ रहे हैं बताना कमेंट करके। ये मेरी, मैंने अपने सूट डाल लिया है, वैसे इनर डाल के, वैसे ठंड हो रही थी, उसके ऊपर से ये सूट डाला ना तो अब ठंड कम लगेगी, बहुत ज़्यादा ठंड है सच्चे में। तो यहाँ पे स्वेटर हम फिर से यहाँ पे <laughs> पता नहीं क्यों हो जा रहा है, तो स्वेटर मैंने डाल लिए हैं। अभी भी देख सकते हैं खिड़की के बाहर एकदम से मौसम वैसा का वैसा ही है, बिल्कुल भी नहीं ठीक हुआ है और ठीक भी नहीं होने वाला, बिल्कुल ख़राब रहने वाली है। एक दो कपड़े थे वो सब थे रखे हुए बाहर, उसको मैंने अंदर कर लिया है और टोपी मैंने फिर से पहन लिए हैं क्योंकि शॉल डाल के ना काम नहीं बनते करने में, तो अभी मैं डाल लिए है टोपी। ये टोपी ना मतलब बहुत ढीली हो जा रही है मुझे। देखिए ये हमने लिया है सुधा का दही, एक लीटर का, एक किलो का मतलब एक लीटर का वाला ये दही है। ये इतने में हमारा आराम से गुज़र बसर हो जाएगा क्योंकि घर पे जब हम रहते थे ना, शादी से पहले की बात बता रही हूँ, मतलब हमारे मतलब पाँच लीटर, सात लीटर, आठ लीटर ऐसे करके दूध का दही जमाया जाता था क्योंकि हम लोग पाँच छः आदमी भी थे तो उतना तो चलता है और दो दिन करके खाते थे हम लोग बचपन में, तो अच्छा लगता था। अभी तो नहीं हो पाता ये सब क्योंकि वैसे भी अब मुझे ना ठंडे से बहुत सही है ज़्यादा एलर्जी हो गई है दही खाने से, मतलब मुझे तुरंत ही ज़ुकाम हो जाता है। तो यहाँ पे हमने लिया है ये कचरी, मतलब प्याज का पकौड़ा हमने बनाया है और सीम का अचार जो हमने रात में बनाए थे दिखाए थे और आलू का अचार जो हमने निकाल लिए हैं। तो काफ़ी टेस्टी बनी थी सीम की आलू के अचार दोनों काफ़ी टेस्टी बनी थे। ये है, यहाँ हमने लिया है चूड़ा, पता नहीं वीडियो रिकॉर्ड कर पाऊँगी कि नहीं, मतलब तिलकुट भी हमने खाया है, मतलब तिलकुट कहते हैं ना, हाँ तिलकुट ये सब खा लेते हैं। यहाँ हमारा हो चुका है भोजन और उसके बाद ये मैंने टोपी चेंज कर ली और खाने के बाद बहुत ठंड हो रही थी, सॉरी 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 इधर बाथरूम दिख गई है। <laughs> तो यहीं पे सोच रही हूँ मैं अपने वीडियो का कर देती हूँ एंड, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।